सब्सक्राइब बात करेंगे तो आज मैं बात करूंगा टॉप फोर अपडेट के बारे में जोकी हैं स्पाइडर में से लेटिव तो गैस्ट वीडियो को पूरा देगी का अपडेट बहुती जादा कमाल के हैं तो सबसे बिले बात करते हैं Spider-Man 4 से लेटिव अपडेट के बारे में जी हाँ आपने सई सुना Spider-Man No Way Home अभी अभी रिलिस हुई और Spider-Man 4 से लेटिव अपडेट आना चालो भी हो चुके हैं जिसमें की Sony की तरफ से अपडेट यह आया है कि आपको upcoming future Spider-Man 4 में जिसमें कि Tom Holland as Peter Parker होने वाले हैं जिनका एक अच्छा relationship दिखाया जाएगा Miles Morales के साथ Spider-Man No.Be Home में एक spell के कारण Peter Parker को सब फूल चुके हैं और देन उसी के साथ Electro ने एक reference दिया ता बहुत ही अच्छा कि खही ना कहीं दूसरे multiverse में एक काला Spider-Man भी होगा अगर ऐसा उसने बोला है तो और अब यह update आया तो भाई खही न खही यकीन तो होले लग जया है कि आने वाले future में हमें Miles Morales भी दिखने को मिलेगा Spider-Man 4 में और finally Sony तरफ से update यह आया कि Sony कोशिश करेगा कि Spider-Man और Miles Morales का एक अच्छा relationship बने जैसे कि आपने Spider-Man game खेली होगी जिसमे कि Miles Morales Spider-Man कितना अच्छी तरीके से सभी mission को अन्याब देती है और Miles को अच्छी तरीके सीखता भी है Then उसी के साथ आपने इनिया Spider-Verse भी देखी होगी जिसमे कि Spider-Man Miles को कैसे सिखाता है तो क्या पता कि हमें लाइव एक्षिन Spider-Man 4 में यही देखने को मिले कि Tom Olin का जो Spider-Man है वो Miles को कैसे सिखाता है कि लोगों कैसे बचा जाए कैसे बात करी जाए और दिन स्विंग कैसे करी जाती है काफी सारी चीज़े हैं तो यह हमें साथ Spider-Man 4 में देखने को मिल सकता है जो कि सौनी की तरब से अपडेट आई है चलिए ब बात करती है सेगंड अपडेट के बारे में जुकी पहुत जादा कमालती है तो आप समी ने फाइनली मेरी एक स्टोरी देखी होगी जिसका नाम था Spider-Man Lotus काफी लोगों ने पूचे थे कि भाई इसके बारे में बताओ क्या है तो यह एक्चलिए में एक फैनमेट मुवी है जो कि US में रिलीज होगी अभी तक रिलीज इन डेट कंफर्म नी होई है एक्चलिए में जैसे कि मैं एक फैन हूँ आप सभी एक फैन है और US में एक इत्ता बड़ा फैन नेकला जिसने कि खुदी पूरी मुवी बना डली इसकी स्क्रिप्ट, इसका ट्रेलर, सब कुछ काफी कमाल का है अच्छा खासा इस पर काम करा है इस मुवी का अगर आप ट्रेलर देखोगे और आप आप आएम बीडी पर देखोगे तो एक्चलिए में इसको ड्रामा केटिगरी दी गई है और आपको एक्चलिए में इसमें कोई फैट सीन या कुछ एक्शन सीन देखने को नहीं मिलेगा इस में आपको सिर्फ ड्रामा ही देखने को मिलेगा तो ज्यादा एस्पेक्ट मत करना फिर भी एक फैनमेट मूवी हो और हम इक खुद फैन है तो एक फैन मूवी को सपोर्ट करना चाहिए यूएस में काफी बड़े-बड़े यूटुवर ने इसके ट्रेलर को रियक्शन दिया अमडीबी ने इससे काफी अच्छी खाती है नहीं रेटिंग भी दिया इसके ट्रेलर को और दिन आप लोग भी इसके ट्रेलर देख सकते हैं लिंगे डिस्क्रिप्शन, ट्रेलर अनॉंस्मेंट, फस्टीजर, ट्रेलर, मैंने सभी के लिंग डिस्क्रिप्शन में डाल रखे हैं और दिन लास्ट का सीन तो पहुती जादा खमाल का तो जरूर देखना ड्रामा मूवी है, देखने लागे है, मज़ा आएगा, जैसे ले इन गेट कनपर्म होगी स्पाइडर मैन लोटस की आपको में तरन बता दूँगा चलिए अब बात करते हैं, फोर्थ अपडेट के बारे में जो की है स्पाइडर मैन नोवी होम से लिटे तो सबीके काफी सारे कॉशन थे, कि स्पाइडर में नोवी होम ऑफिशली ब्लू-रे में कब रिलीज होगी, हिंदी में भारत में तो देखो, ब्लू-रे डिस्क कोई तो खरीता नहीं है, पर जब रिलीज हो जाएगी तो आप उन-लाइन उसे इसीली डाउंबोड कर सकते हो तो फाइनली अपडेट यह आया है कि 30 अपरेल को नोवी होम ऑफिशली ब्लू-रे में रिलीज होगी पर 4K Ultra HDB रिलीज होगी और देन OTT पे आपको US की अकॉर्डिंग तो फरिवरी में रिलीज होगी पर मार्च में आपको नेट्फलिक्स पे देखने को मिल सकती है तो उसी के साथ आप बात करते हैं अगला अपडेट के बारे में जुकि यह बैनम से लेटेफ के बैनम कब रिलीज होगी तो बैनम फाइनली गोड़नी उसे के बैनम इस महीने रिलीज होने वाली है 31 तारिक को ब्लूरी में और देना आप उसे इजी ली हिंदी में ब्लूरी में डाउलोड कर सकते हैं कुछी दिनों बात ओनलाइन तो यार ओनलाइन सब कुछ मिल सकता है तो गाइस यह थे वह काफी सारी कमाल की अपडेट देनसी के साथ अगर आप मेरे चैनल में डाई हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना जिससे कि आपको सारी सुपर फास्ट अपडेट तुरंट मिलें अगर और भी जाता सुपर फास्ट अपडेट जानने तो आप मेरे इस्टाग्राम को फॉलोओ पर सकते हूं हाँ पर तुरंट के तुरंट सारी अपडेट आलता रहता हूं तो गाई साज गले में से इतना ही थैंको रोच वीडियो बाबाए जा रहो